नमस्कार। कोरोना वायरस से जुड़ी अच्छी खबर, भारत में रिकवरी रेट बढ़कर हुआ नब्बे फीसदी। देश में कोविड उन्नीस से सत्तर लाख अठहत्तर हजार एक सौ तेईस लोगों के ठीक होने के साथ ही संक्रमण से उबरने की राष्ट्रीय दर बढ़कर नब्बे फीसदी हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने रविवार को यह जानकारी दी। मंत्रालय ने बताया कि पिछले चौबीस घंटे में बासठ हजार सतहत्तर और लोग इस महामारी से ठीक हुए हैं, जबकि इसी अवधि में संक्रमण के पचास हजार एक सौ उनतीस नए मामले सामने आए। उन्होंने कहा, इस समय उपचाराधीन मरीजों की संख्या की तुलना में स्वस्थ हुए लोगों की संख्या चौसठ लाख नौ हजार नौ सौ उनहत्तर अधिक है। पिछले एक सप्ताह से लगातार एक हजार से कम लोगों की मौत हो रही है। मंत्रालय ने बताया कि यह आंकड़ा दो अक्टूबर से ग्यारह सौ से कम है। उन्होंने बताया है कि देश में अब छह लाख अड़सठ हजार एक सौ चौवन संक्रमितों का इलाज चल रहा है, जो कुल मामलों का आठ दशमलव पचास फीसदी है। दस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पश्चिमी बंगाल, दिल्ली, आंध्र प्रदेश, आसाम, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में ठीक हुए मामलों में से पिछहत्तर प्रतिशत मामले दर्ज किए गए हैं। मंत्रालय ने बताया कि महाराष्ट्र में एक दिन में दस हजार से अधिक लोग स्वस्थ हुए हैं। कोविड उन्नीस संक्रमण के पचास हजार एक सौ उनतीस नए मामलों में से उनासी प्रतिशत इन दस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में दर्ज किए गए हैं। केरल में सबसे अधिक आठ हजार से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि महाराष्ट्र में छह हजार से अधिक मामले सामने आए हैं। पिछले चौबीस घंटे में कोविड उन्नीस से पाँच सौ अठहत्तर लोगों की मौत हुई है। इनमें से लगभग अस्सी प्रतिशत इन दस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में हुई है। महाराष्ट्र में सबसे अधिक एक सौ सैंतीस लोगों की मौत हुई है। मंत्रालय के सुबह आठ बजे के ताजा आंकड़ों के मुताबिक भारत में पचास हजार एक सौ उनतीस नए मरीजों के बाद कुल मामलों की संख्या बढ़कर अठहत्तर लाख चौसठ हजार आठ सौ ग्यारह हो गई है, जबकि मृतकों का आंकड़ा एक लाख अठारह हजार पाँच सौ चौंतीस हो गया है। धन्यवाद। समाचार के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक ताजा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहे प्रखर गूंज news डेस्क के साथ।